दोस्तों, आपके फेवरेट शो udaariyaan में आगे क्या हो रहा है, चलिए बात करते हैं क्या देख रहे हैं हम promo में। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Bollywood Spy. दोस्तों, हमने एपिसोड में देखा कि तेजो और अंगद की बेटी रिया की अच्छी दोस्ती हो जाती है, यानी कि दोनों के बीच बहुत बनती है। वहीं दोस्तों, तेजो जो है वो चाहती है कि रिया यहीं रुके अंगद के पास, लेकिन अंगद के मन में पता नहीं क्या है कि वो रिया को वापस भेजना चाहता है, अपने साथ नहीं रखना चाहता है। वहीं दोस्तों, हम देखते हैं कि जैस्मिन और फतेह भी अपनी अपनी रास्ते पर निकल जाते हैं। हालांकि promo में ऐसा लगा था कि दोनों ने एक दूसरे को देख लिया, लेकिन एपिसोड में ऐसा नहीं हुआ। इत्तेफाक की बात थी कि दोनों की बस आजू बाजू ही थी, लेकिन दोनों एक दूसरे को देख नहीं पाए। वहीं दोस्तों, हम देखते हैं कि बस में बैठने से पहले जो है जैस्मिन फतेह और खुद की फोटो फेसबुक पर डालती है, वो भी मॉफ करके, ताकि ऐसा लगे कि फतेह और jasmine canada घूम रहे हैं। यानी कि वो मन ही मन यही सोचती है कि मैं तेजो को तो पता ही नहीं चलने दूंगी कि हमारे बीच हुआ क्या है और हम साथ नहीं हैं। वहीं दोस्तों, अब promo में नजर आ रहा है कि फतेह जो है जहां भी पहुंचा है वहां उसकी होटल के मालिक से लड़ाई हो गई है होटल के रूम को लेकर। वहीं दूसरी तरफ हम देख रहे हैं दोस्तों कि तेजो और अंगद में शायद दूरियां आ रही हैं, या तेजो जानबूझकर दूरियां बढ़ा रही है, जहां तेजो कह रही है कि अब तो हम अजनबी हैं और अब तो हम पार्टनर्स भी नहीं हैं, तो बेहतर होगा कि हम थोड़ी दूरियां बनाकर रखें। वहीं दोस्तों, हम देख रहे हैं कि जैस्मिन भी कहीं पहुंची हुई है और वहां अपना चेहरा वहरा छुपाकर वो प्लानिंग कर रही है तेजो और फतेह की जिंदगी बर्बाद करने की। आखिर क्या करेगी दोस्तों जैस्मिन, क्योंकि जैस्मिन तो अब बाज नहीं आने वाली है। आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या होगा जैस्मिन का अगला कदम? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए Bollywood Spy.